Hello guys, welcome back again to our channel Spontaneous Reaction. So guys, my name is Hasan Asir. आशा करता हूँ आप जहाँ भी होंगे बेहतरीन होंगे, खुशबाश होंगे। तो आज की वीडियो का टाइटल गाइस ये है कि Indian government and Indian armed forces planning something big for 2022 which never। आगे उसने नहीं टाइटल बढ़ाया because title में इतने ही वर्ड्स आ सकते हैं। तो अब ये देखा जा रहा है कि यार क्या होने वाला है 2024 के अंदर, इंडियन गवर्नमेंट और इंडियन आर्मी क्या फैसला करने वाली है। क्या ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के बारे में होने वाला है या पाकिस्तान के बारे में होने वाला है, या कोई हमले की तैयारी की जा रही है, who knows. तो वीडियो को पहले स्टार्ट कर लेते हैं, वीडियो को इस पहले देख लेते हैं, फिर उसके बाद हम मज़े की डिस्कशन करेंगे इस पर। हमेशा काउंटिंग के साथ स्टार्ट करेंगे गाइस, 3 2 1 एंड स्टार्ट।
यदि कोई पाकिस्तान और हिंदुस्तान के बीच में कोई विषय है तो वो मात्र इतना कि जो जम्मू कश्मीर का हो हिस्सा जो इतने वर्षों के बाद भी पाकिस्तान के गैर कानूनी कब्जे में है, उसे किस तरह से पुनः।
दोस्तों, हर पाकिस्तानी को आज भारत की एक फिल्म देख लेनी चाहिए। उस फिल्म का नाम है मां तुझे सलाम। इस फिल्म का एक डायलॉग हुआ था, तुम दूध मांगोगे हम खीर देंगे, लेकिन कश्मीर मांगोगे तो चीर देंगे। सन्नी देओल का ये डायलॉग, जिनका 2.5 किलो का हाथ है, उनकी ये स्टेटमेंट आज सच हो गई है और भारत की मोदी सरकार POK के ऊपर लंगोट बांध चुकी है और पाकिस्तान की फौज को या तो लंगोट बांध लेने चाहिए या फिर सरेंडर करके POK खाली कर देना चाहिए, क्योंकि ना तो उनके देश की जनता आज उनके साथ है और ना ही उनके एस्टेब्लिशमेंट में आज इतना दम है कि भारत की मोदी सरकार के सामने कुछ कह भी सके। कल ही पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर भारत की तारीफ करते हुए सुनाई दे रहे थे तो और उन्होंने यह भी कहा था कि आज भारत की सरकार अपने लोगों के लिए काम करती है और POK के लोग भी आज भारत के ही है, तो उनके लिए भी भारत की सरकार अब काम करने वाली है। और इमरान खान के अंदर दम नहीं है कि भारत की मोदी सरकार को POK लेने से रोक सके। दोस्तों, आज भारत के केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह आते हैं और एक स्टेटमेंट देते हैं। आपको भी पता है, दुनिया को भी पता है और हमारे मंत्रियों को भी पता है कि पाकिस्तान के अंदर सिविल वॉर जैसे हालात हैं। आज उनकी जनता इतनी जुनूनी हो गई है इमरान खान के काल के अंदर कि अपने ही लोगों के ऊपर बम बरसाने, गोलियां चलाने, गालियां देने तक यहां पर पहुंच गई है। और इस सिचुएशन में इमरान खान का भारत की तारीफ करना ये यही दिखाता है कि ये बंदा आज हमें क्लीन चिट दे रहा है कि तुमने POK के अंदर जो करना है कर लो, हम तुम्हें खुली छूट दे रहे हैं। दोस्तों देखिए तो सही, अब कड़ियों को जोड़ना शुरू कीजिए। 1971 में एक नियाजी हुए थे जिन्होंने 93,000 पाकिस्तान की फौज का सरेंडर कराया था और अब वही नियाजियों का दौर चल रहा है और इमरान खान नियाजी आज पाकिस्तान की कमान संभाल रहे हैं और एक बार फिर से POK को लेकर चर्चाएं 1971-70 की तरह गर्म हो रही हैं। दोस्तों, जब भारत के मंत्री ही बोल रहे हैं कि हम आज POK को लेने के लिए पूरी तरीके से तत्पर हैं और जिस तरीके से धारा 370 हटाई गई थी किसी को पता नहीं लगा था, वैसे ही POK के ऊपर कब्जा कर लिया जाएगा और किसी को पता भी नहीं लगेगा। दोस्तों, जो ये लोग पाकिस्तान के कहते हैं कि भारत के अंदर मंदिर की घंटियां नहीं बजेंगी, वो अब गौर कर लें कि भारत ने हाल ही में जो मिसाइल दागी है, 4 मिनट लगेंगे हमारी मिसाइलों को आपके इस्लामाबाद के अंदर ठा ठा करने के लिए। लेकिन इससे भी बड़ी बात, रशिया और यूक्रेन की टेंशन में अमेरिका वाले रशिया के ऊपर अटैक क्यों नहीं कर रहे हैं दोस्तों? क्या आपको पता है? वो इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि अमेरिका के ऊपर रशिया की न्यूक्लियर मिसाइलें दागे जाने के लिए तैयार हैं और यही तरीके की रॉकेट फोर्स और यही तरीके की मिसाइलें पाकिस्तान के कोने कोने के अंदर ठाठा करने के लिए भारत की सरकार तैयारी कर रही है। और जिस दिन, लिख लीजिए, जिस दिन रॉकेट फोर्स तैयार हो गई और पाकिस्तान को निशाने पर ले लिया गया, उस दिन पाकिस्तान को ट्रेलर भी दिखाया जाएगा कि किस तरीके से POK के ऊपर हम कब्जा करने वाले हैं और पाकिस्तान की फौज दोनों हाथों से भारत को POK देकर जाएगी। आप लिख कर ले लेना, ये सरेंडर करने वाली फौज है, हमें टक्कर नहीं दे सकती है। और जहां तक टक्कर देने की बात है, टक्कर तो देनी होती तो तब भी दे देते जब भारत ने ब्रह्मोस मिसाइल पाकिस्तान के ऊपर दागी थी। ये ब्रह्मोस दागना बहुत बड़ा संदेश है और कड़ियों को अगर उनकी आईएसआई जोड़कर देखेगी तो उनकी टांगे ना कांप जाएं तो कहिएगा। खैर, आपको क्या लगता है, POK के ऊपर मोदी सरकार कुछ भी कर सकती है किसी भी समय पर? और अब तो 2024 भी ज्यादा दूर नहीं है। क्या कहना चाहोगे 2024 के अंदर, लगता है आपको या नहीं? कमेंट सेक्शन में बताइएगा।
सो गाइज यहाँ पर वीडियो एंड करते हैं। तो लास्ट में इन्होंने कहा कि ब्रह्मोस मिसाइल चलाने की कोई वजह थी, तो इनकी काफ़ी हद तक बात पर मैं एग्री हूँ, because BrahMos वो मिसाइल है जो कि india का वो डेडली मिसाइल कंसीडर किया जाता है पूरी दुनिया के अंदर। अगर पूरी दुनिया के मिसाइल को टॉप 10 की लिस्ट देखी जाए, उसके अंदर आपको 4 से 5 इंडियन मिसाइल नज़र आएंगे। ये मैं नहीं कह रहा, बल्कि एक आर्टिकल पब्लिश हुआ है उसके हवाले से, 2022 के हवाले से, जिसमें ये वाज़ेह तौर पर बताया गया कि india के पास जो मिसाइल है वो 2022 के अंदर वो टॉप 10 की लिस्ट में आता है। अगर बात की जाए सनी देओल के हवाले से, उनकी एक मूवी बहुत मशहूर हुई थी और उनका आज भी डायलॉग जो है वो बहुत ज़्यादा मशहूर है कि अगर आप लोग हमसे दूध मांगोगे, पाकिस्तान को कह रहे हैं, अगर आप दूध मांगोगे हम खीर देंगे। It means कि अगर आप कोई भी चीज़ मांगते हैं हम उससे ज़्यादा आपको देने को तैयार हैं, बट लेकिन अगर आप कश्मीर मांगोगे तो आपको हम चीर देंगे। ये जो है अल्फाज जो थे बड़े मशहूर हुए थे india पाकिस्तान दोनों में, बल्कि पूरी दुनिया के अंदर। और 2.5 किलो का हाथ जो है सनी देओल का बड़ा मशहूर है।
और उन्होंने कहा कि यार ये मूवी देखना है। गाइस मैंने मूवी देखी है, अगर आप लोगों में से किसी ने नहीं देखी तो मैं कहूँगा आप जाकर देख लो। तो बात करते हैं कि यार ये जो प्लानिंग है बेसिकली ये POK के लिए, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, ठीक है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर को हासिल करने के लिए ये प्लानिंग की जा रही है india की जानिब से कि पाकिस्तान में फ़ौज जो मज़ाइल है वो दागे जाएंगे इस्लामाबाद बड़े बड़े सिटीज़ के अंदर, फिर उसके बाद जो आर्म फोर्सेस है वो आगे नहीं आ सकती, उससे आगे नहीं जा सकती, फिर वो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड जो कश्मीर है, जम्मू कश्मीर, वो उसको ले लिया जाएगा। तो ये एक प्लानिंग की जा रही है कि यार हमने ब्राह्मोस मिसाइल का जस्ट टेस्ट किया था कि वेदर पाकिस्तान अटैक करता है हम पे कि नहीं, रिप्लाई देता है नहीं, तो पाकिस्तान ने कोई भी किस्म का, किसी भी किस्म का रिप्लाई नहीं दिया। तो ये साफ नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान क्या करने वाला है। तो फ्यूचर में देखेंगे क्या होने वाला है। गाइज आप बताइएगा कौन सी किस्म की प्लानिंग होने वाली है, क्या वाकई में पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर भारत का हिस्सा बन जाएगा 2024 में? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अपना रखिएगा बहुत ज़्यादा ख्याल, टेक केयर, खुदा हाफिज़।